दोस्तों, तो इस वीडियो में हम एक और SME IPO के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये आईपीओ है गोयल सॉल्ट का आईपीओ। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंपनी के बिजनेस के बारे में कि कंपनी का बिजनेस कैसा है, आईपीओ कब ओपन हो रहा है, price band कितने का रखा गया है और ग्रे मार्केट में इसकी डिमांड कैसी है, इस आईपीओ में अप्लाई करना है या फिर नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं या फिर चैनल आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में वीडियो को भी लाइक कर दें। तो सबसे पहले अगर आईपीओ के डिटेल्स की बात करें तो ये आईपीओ 26 सितंबर से ओपन हो रहा है, यानी कि मंगलवार से ओपन हो रहा है और ये 29 सितंबर को क्लोज होने वाला है। फेस वैल्यू दस रुपये पर शेयर रहेगा और बुकिंग प्राइस थर्टी एट रुपीज़ है। लॉट साइज़ तीन हज़ार शेयर्स का है। आईपीओ का इशू साइज eighteen point six three crore का है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू का आईपीओ है और ये एक SME IPO होने वाला है। तो कंपनी एनएसई SME पे लिस्ट होगी। आईपीओ में रिजर्वेशन पोर्शन की बात करें तो क्यूआईबीज़ के लिए फिफ्टी परसेंट का रिजर्वेशन है, एचएनआईज के लिए फिफ्टीन परसेंट और रिटेलर्स के लिए थर्टी फाइव परसेंट का पोर्शन दिया गया है। कंपनी के बिजनेस की बात करें तो कंपनी दो हज़ार दस में इनकॉर्पोरेट हुई है। तो ये कंपनी सॉल्ट की रिफाइनिंग, प्रोडक्शन और इनकी सेलिंग करती है। तो कंपनी सब सॉइल से जो रॉ सॉल्ट निकलता है उनकी रिफाइनिंग करती है, उसके बाद उससे इंडस्ट्रियल सॉल्ट और एडिबल सॉल्ट तैयार करती है। तो कंपनी राजस्थान के अंदर में काम करती है। तो कंपनी काफ़ी अलग अलग तरह के सॉल्ट्स की सप्लाई करती है, जैसे कि triple refined free flow iodised salt है, industrial salt, double fortified salt, triple refined half dry salt. तो इस तरह के काफ़ी सारे जो सॉल्ट है वो हमें बनाते हुए देखने को मिलती है, यानी कि रिफाइन करके सॉल्ट तैयार करती है। तो कंपनी जो इंडस्ट्रियल सॉल्ट बनाती है तो उसका यूज अलग अलग तरह के इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है, जैसे कि soap and detergent industry, textile and dyeing industry, इसके अलावा glass industry, polyester, plastic, rubber, leather और केमिकल इंडस्ट्रीज़ में भी इनका यूज किया जाता है। और कंपनी का जो रिफाइनरी है वो हमें सांभर लेक के पास नवा सिटी में देखने को मिलता है। तो ओवरऑल कंपनी के बिजनेस की बात करें तो ये जो सेगमेंट है वो हाईली कॉम्पिटिटिव सेगमेंट देखने को मिलता है, यानी कि ऑलरेडी मार्केट में कई कंपनियां लिस्टेड हैं और अनलिस्टेड मार्केट में भी कई सारी कंपनियां इस बिजनेस में लगी हुई हैं। कंपनी के फाइनेंशियल की बात करें तो अगर एसेट की बात करें तो कंपनी के एसेट में ईयर ऑन ईयर हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी के रेवेन्यू भी साल दर साल हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। अगर कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो हालांकि कंपनी बढ़िया प्रॉफिट भी बना रही है। तो फाइनेंशियल इक्कीस से फाइनेंशियल तेईस के प्रॉफिट को देखें तो कंपनी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में देखने को मिल रही है और इसके जो प्रॉफिट है वो अराउंड हमें फाइव टाइम्स होते हुए देखने को मिल रहे हैं, यानी कि इसके प्रॉफिट पाँच गुना बढ़ गए हैं। लेकिन फाइनेंशियल बाईस में इसके जो प्रॉफिट है वो हमें कम देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के नेटवर्थ की बात करें तो यहाँ पर भी हमें ईयर ऑन ईयर अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंपनी के रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें तो फाइनेंशियल इक्कीस और बाईस में कंपनी के रिजर्व हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। लेकिन करेंट फाइनेंशियल की बात करें तो यहाँ पर कंपनी के रिजर्व हमें पिछले साल के मुकाबले कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं।
और अगर बोरोइंग्स की बात करें तो कंपनी अपने डेट को कंटिन्यू रिड्यूस कर रही है और करंट में कंपनी के ऊपर 920 लाख का हमें डेट देखने को मिल रहा है, जो कि थोड़ा सा हेवी डेट हो जाता है। तो ओवरऑल अगर कंपनी के फाइनेंशियल की बात करें तो कंपनी के फाइनेंशियल हमें ओके ओके देखने को मिल रहे हैं, यानी कि कंपनी के रिजर्व पहले के मुकाबले कम हुए हैं। वहीं कंपनी के ऊपर हेवी डेट भी देखने को मिल रहा है। हालांकि कंपनी प्रॉफिट बहुत बढ़िया बना रही है और कंपनी आईपीओ से जो फंड रेज करने वाली है तो उसे अपने कर्ज का भुगतान नहीं करने वाली है, बल्कि अपने बिजनेस की ग्रोथ में लगाने वाली है, यानी कि अपने बिजनेस को एक ब्रांड बनाने में और उसकी मार्केटिंग में लगाने वाली है। अगर केपीआई की बात करें तो इसका जो पी मल्टीपल है वो 13.97 का है, यानी कि आईपीओ रीजनेबल प्राइस के ऊपर आती हुई देखने को मिल रहा है। आईपीओ ओवर वैल्यूड प्राइस के ऊपर नहीं है, तो आगे आईपीओ से आपको बढ़िया लिस्टिंग गेन देखने को मिलेगा। अब आरओई और आरओसी को देखें तो ये दोनों ही काफ़ी अट्रैक्टिव हैं। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.57 का है। ईपीएस की बात करें तो ये थोड़ा सा हमें डाउन देखने को मिल रहा है। वहीं अगर रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो ये भी हमें बढ़िया देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल कंपनी के फाइनेंशियल हमें ठीक ठाक देखने को मिल रहे हैं। आईपीओ के टाइम टेबल की बात करें तो आईपीओ 26 सितंबर से यानी कि ट्यूसडे से ओपन हो रहा है और ये 29 सितंबर को यानी कि फ्राइडे को क्लोज हो जाएगा। आईपीओ का अलॉटमेंट डेट 5 अक्टूबर रखा गया है। रिफंड डेट 6 अक्टूबर है, क्रेडिट डेट 9 अक्टूबर है और आईपीओ की लिस्टिंग 10 अक्टूबर को होने वाली है। आईपीओ के लॉट साइज की बात करें तो आईपीओ में 3000 शेयर्स का एक लॉट है, यानी कि एक लॉट के ऊपर इन्वेस्टमेंट अमाउंट एक लाख चौदह हज़ार रुपये रहेगा। तो चलिए अब ग्रे मार्केट प्रीमियम देख लेते हैं कि इसका प्रीमियम किस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और आईपीओ से कितना प्रॉफिट हो सकता है। तो अगर इसके प्रीमियम की बात करें तो इसका अभी करेंट प्रीमियम अट्ठारह रुपये पे ट्रेड कर रहा है और आईपीओ में लॉट साइज़ तीन हज़ार शेयर्स का है। तो इसका मतलब है कि इस आईपीओ से करीब चौवन हज़ार रुपये प्रॉफिट हो सकता है। तो इस आईपीओ से आपको 47% का लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। तो इसकी देखें तो इसकी अभी से डिमांड देखने को मिल रही है और इसका प्रीमियम भी अच्छे प्राइस के ऊपर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो आगे इस आईपीओ में भी अप्लाई किया जा सकता है। तो अगर आईपीओ ओपन होने के बाद आईपीओ में बढ़िया सब्सक्रिप्शन आते हुए देखने को मिलते हैं और इसके प्रीमियम भी इसी प्राइस पे स्टेबल रहते हैं या इसमें थोड़ी सी और तेज़ी आती है तो इस आईपीओ में डेफिनेटली अप्लाई किया जा सकता है। हालांकि किसी भी आईपीओ में अप्लाई करना है या फिर नहीं करना है, ये पूरा का पूरा आपका अपना डिसीजन होना चाहिए। तो आपको अपने रिस्क रिवॉर्ड को एनालाइज करके ही कहीं भी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।